हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। अगर आप इस वीडियो को देखने के लिए पहली बार आए हैं हमारे channel पे तो नीचे में लाल बटन दिख रहा होगा, subscribe कर दे ताकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो आप वीडियो के टाइटल से पता ही चल गया होगा आप लोगों को कि किस चीज़ पर हम बना बना वीडियो बना बताने जा रहे हैं, क्योंकि हम ऐसी चीज़ पे हम बात करेंगे जो कि आप लोगों को लाइफ में जो बहुत ज़रूरी है। तो हम बात करेंगे how to stop talking, how to stop taking things personally. मतलब कुछ ऐसी चीज़ हम बताएंगे जो कि आपको रोकेगा। पर्सनली कोई भी आ, बोल दिया तो उस बात को हम अपने अंदर प्रभावित न दें, प्रभावित न करें, इस पर हम बात करेंगे। क्योंकि बहुत सारे इमोशनल पर्सन हमारी ज़िंदगी में रहते हैं, हमारी ज़िंदगी के आसपास रहते हैं, वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पर्सनल बात पर्सनल ले लेते हैं। मतलब कोई भी कुछ बोला तो वो जल्दी से प्रभावित हो गया, वो अपने अंदर बात को इकट्ठा कर लिया। मतलब ऐसे इंसान हमेशा नेगेटिव डायरेक्शन में जाता है और ख़ुद को नुकसान पहुंचाता है। तो और जानते ही हैं, हम पर्सनल बात को न लें बल्कि हम एक पावर के रूप में लें, मतलब एक पॉजिटिव एनर्जी के रूप में लें, तभी हमारा जो ज़िंदगी का मकसद है, ज़िंदगी में हम जो भी चीज़ हम चाहते हैं उस चीज़ में हमको कामयाब मिले। तो हम कुछ ऐसे पॉइंट्स हम बताएंगे जिसको आपको गौर से सुनना है और इस वीडियो के लास्ट तक देखना है ताकि आपको बहुत सारा क्लैरिटी आपके अंडरस्टैंडिंग में आ जाएगी। तो हम बात को शुरू करते हैं। तो पहली बात है टेक ए डिफरेंट पर्सपेक्टिव। मतलब आ, अपने आप खुद अपने से पूछे कि और खुद अंदाज़ा लगाएं कि हम जो भी चीज़ के बारे में सोचें, जो भी हम सिचुएशन को देखते हैं उसको अनबायस होकर देखना चाहिए। मतलब किसी के प्रति होकर नहीं, मतलब अनबायस, ना इधर का ना उधर का, एकदम इरेक्ट होकर सोचना है, किसी के फेवर में जाकर नहीं खुद को सोचना है, ना ही देखना है, मतलब एकदम अनबायस होकर सोचना है, देखना है, तभी आप अच्छे से देख पाइएगा और डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देख पाइएगा और सोच पाइएगा और उसका निष्कर्ष आपको अच्छा रिजल्ट आएगा। मतलब तो ये है। दूसरा है री-, रियलाइज़ करना। रियलाइज़ कहने का मतलब है कि जो भी पीपल को आप देखते हैं जो कि र्यूड है अपने, तो खुद र्यूड है, मतलब एकदम एंग्री मूड में रहता है, तो आपको पर्सनली उसका र्यूडनेस अपने अंदर नहीं लेना है, बल्कि आपको ये सोचना है कि वो उसका कैरेक्टर है, वो आपको प्रभावित ना करे। जब ऐसा रूड आपको दिखे तो आपको ये बात जाहिर करना चाहिए कि उस इंसान का गलती है, उस इंसान का फॉल्ट है जो र्यूड है। र्यूड कहने का मतलब वो खुद को नुकसान पहुंचा रहा है, बल्कि आपको ऐसे सोचना चाहिए। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि रूड है और वो हमको बोल दिया तो हम इस बात को प्रभावित हो गए, बल्कि आपको ऐसे सोचना है कि उसको भी, उसको बस उतना ही पर रहने दे, उसकी बात को गहराई तक न ले जाने दे। मतलब आप जैसे किसी अस्पताल में जाते हैं या कहीं स्कूल में जाते हैं तो प्रिंसिपल या कोई टीचर या कोई स्टाफ आपसे बदतमीजी कर देता है, तो आपको ये सोचना चाहिए कि वो उसका रूडनेस है, उसका अपना इशू है, वो किसी चीज़ में फंस गया है या उसका अपना कैरेक्टर ही है, मन बचपन से ऐसा ही रहा है। इस तरह के ख्याल रखिएगा तो आपको उसकी बात बस उतना ही समय तक आपको बुरा लगेगा, फिर उसके बाद नॉर्मल हो जाएगा। तो इस तरह के विचार अपने अंदर आने दें, तो इस तरह का आपको सोचना चाहिए। ये दूसरा पॉइंट है, रियलाइज करें। तीसरा पॉइंट है ask your ask yours if someone doesn't smile और से हेलो they might be shy. मतलब कोई कोई ऐसा इंसान होता है जो बहुत ही इंट्रोवर्ट होता है, वो शाई करता है, मतलब शर्मीला होता है, वो खुलकर ज़िंदगी दूसरे के सामने नहीं जी पाता। मतलब जैसे स्टेज पर भी जाने से डरता है, मतलब कांपता है, मतलब डरता है कि हम क्या बोलेंगे, लोग क्या हमारा रिएक्शन करेगा। इस तरह की बातों को वो अपना पर्सनली लेते हैं। तो इस तरह से आपको दूर रहना है। आपको ये सोचना है कि हम, हमारा लाइफ है, हम कि हम कैसे भी जिएँ। देखिए, सफल इंसान दूसरों से अलग करती है। जब आपको सफल नहीं मिलता है और आप दूसरों से अलग करते हैं, काम करते हैं, दूसरों से अलग प्रभाव, अलग प्रकार का काम करते हैं, तो आपको लोग मजाक उड़ाता है जब तक आपको सक्सेस नहीं मिलता। सक्सेस जैसे ही मिलता है तब आपका फ्लो करने लगता है, आपको आइडियल पर्सन बनाने लगता है। तो इस तरह की बातों को आपको, उनकी बातों को गलत नहीं लेना है। मतलब उसका अपना थिंकिंग अप्रोच है, वो गलत अपना आइडियाज़ वो अपना प्रेरित कर रहा है, मतलब तो उसको ऐसे ही रहने दें, गलत तरीका से आप ना लें, मतलब पर्सनली ना लें। तो ये था। और तीस चौथा पॉइंट है टेक कमेंट्स और critics in a constructive way. Ask yourself if there is any truth to it and what you can learn. मतलब बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं, बहुत सारे आपके आसपास लोग होंगे जो आपको बहुत ही कमेंट्स करेंगे, भद्दे भद्दे कमेंट्स, कुछ गलत काम कर दिए तो उसका कमेंट्स करने के लिए, आपको आलोचना करने के लिए आ जाएंगे। जैसे आप फिजिकली प्रेजेंट नहीं होते हैं तो आप social मीडिया के माध्यम से आप कुछ भी बोलते हैं कि कोई वीडियो करके आप डालते हैं या कोई भी पोस्ट करते हैं, तो आपको बहुत सारे लोग आपके का पोस्ट वीडियो के टाइटल में, वीडियो के टाइटल से, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में जाकर आपको अलग-अलग प्रकार का कमियां गिनाने लगेंगे। तो उस कमियों को आपको गलत तरीका से नहीं लेना है, बल्कि आपको कंस्ट्रक्टिव वे में लेना है। मतलब जो कह रहा है वो सच है कि नहीं सच है, आपको सोचना है उस पर, गंभीर बात, गंभीर सोचना है, मतलब कि क्या ये सत्य है कि हमको ये इस चीज़ का सुधार करना है। फिर तब आप उस कंस्ट्रक्टिव वे में लीजिएगा दूसरी की बात को, तो आप पहले से बेहतर करते चला जाइएगा। तो इस तरह को आपको लेना चाहिए बात को, आप समझ गए होंगे जो भी हम कहना चाह रहे हैं। और पांचवी बात है know that you are not defined by your mistakes और criticism. आपको जानना चाहिए कि आप डिफाइन नहीं होते हैं आपकी गलती और आपके criticism का, मतलब जो भी आप, आपको गलती ठहराता है या कोई भी आपको आलोचक ठहराता है, तो आपको ये डिसाइड करना चाहिए कि आप उसके criticism से आप डिफाइन नहीं होते, आपका अपना अस्तित्व है, आपका अपना पहचान है। जो भी आप बोलते हैं उसका कहीं ना कहीं फ्यूचर से लिंकेज है, जो कि आपको कहीं ना कहीं आपको फ्यूचर में कुछ बड़ा देने वाला है, बड़ा आउटपुट देने वाला है, आपका नाम, फेम, सारा कुछ नज़र आने वाला है। तो इस पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। तो इस तरह की बातों को ध्यान में रखने की ज़रूरत है। और छठा पॉइंट है realise that your self worth depends on you, it doesn't depend on what others say about you. मतलब आपका अपना सेल्फ वर्थ है, आपको अपना ऊपर डिपेंड होना चाहिए, ना कि दूसरा क्या बोलता है उस पर डिपेंड होना चाहिए। बहुत सारे लोग हैं जो दूसरा जो कह दिया, जैसे आपके लाइफ में कोई भी लड़की आती है फिर वो चली जाती है, तो आपको आप एक अलग तरीक़ा से माने रिफॉर्म करने की कोशिश करते हैं। मतलब कि कुछ ऐसा करने की कोशिश करते हैं कि जो मेरे से गया है, मेरे पास से गया है, उसको हम कैसे जलाएं, कैसे उसको परिणाम दें। तो आप मेहनत करते जाते हैं और अपने कंस्ट्रक्टिव वे में उसको सही ठहराने के लिए एक बड़ा पोस्ट लेकर आपको साबित करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह की बातों को आपको तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि आप अपने माता-पिता को देखें कि वो किस तरह मेहनत करते हैं आपको भोजन देने के लिए, आपकी पढ़ाई के लिए, आपके कपड़ा लत्ता के लिए। तो अपने माता-पिता के बारे में सोचें, ना कि आपके ज़िंदगी में जो लड़की आती है वो चली जाती है, फिर उसके बारे में आप ख्यालात लेकर मेहनत करने की कोशिश करते हैं। तो आपको अपने माता-पिता से अगर इंस्पायर होते हैं तो अपने माता-पिता से मेहनत जो देखते हैं उससे आप प्रभावित होइए और मेहनत कीजिए, इतना मेहनत कीजिए कि आपको बहुत ज़्यादा बड़ा रिजल्ट आने वाला है, जो कि लोग दूसरे लोगों को बोलती बंद कर दे। तो इस तरह की बातों को आप ज़रूर ध्यान दें। जो मैंने पॉइंट्स बताए उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करिए अपने लाइफ में, ताकि आप जल्दी से जल्दी ये अपने ज़िंदगी को एक पॉजिटिव वे में लेकर आग, आप आगे बढ़ते रहें। तो यही मेरी आशा है। अगर इस वीडियो को अच्छा लगा हो और अच्छा लगा हो तो like और subscribe जरूर कर दें और शेयर भी करें, ताकि ऐसे वीडियो आप लोगों तक पहुंचता रहे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।